अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज की ज़बरदस्त रेसिपी मटन अचार गोश्त बहुत ही कमाल की, बहुत ही आला बना है और इसके अलावा ये इस कदर सॉफ्ट है, बहुत ही सॉफ्ट और रुई के गालों की तरह आपकी उंगलियों में, हाथों में ही ये इस तरह से टूटेगा जैसे मैं तोड़ रही हूँ। आप इसको गरम-गरम नान के साथ या फिर रोटी के साथ सर्व कीजिएगा। ये बहुत ही जायकेदार और मज़ेदार है और I am damn sure कि घर के हर पर्सन को ये बहुत ही पसंद आएगा और आप इसको खाने के बाद अपनी उंगलियां ज़रूर चाटते रह जाएंगे। बोन से भी ये बहुत ही सॉफ्ट वे में अलग हो रहा है और हर बाइट में ग्रीन चिलीज़ के साथ इसका एक अलग ही बाइट है। तो यहाँ पे हम दो बड़े प्याज ले लिए हैं, उनको मैंने स्लाइसेस में कट किया है। तो इसको मैं गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करूँगी, क्योंकि हमें गोल्डन ब्राउन इसलिए करना है ताकि प्याज जो है अच्छे से मसाले में मिक्स हो जाएगा। इसके साथ ही वन टेबलस्पून मैंने गार्लिक पेस्ट रखा है, ये फ्रोज़न गार्लिक पेस्ट है, मैंने पहले से ही इनको रेडी करके इनको फ्रीज़ कर दिया हुआ है। इसकी रेसिपी भी मैं आने वाले टाइम पे ज़रूर शेयर करूँगी। इसके साथ ही वन टेबलस्पून मैंने जिंजर पेस्ट ऐड किया था और इसके साथ ही वन टेबलस्पून मैंने ग्रीन चिली का पेस्ट साथ ऐड कर दिया है। तीनों की तीनों चीज़ें फ्रोज़न थी। इसको अच्छे से आप यहाँ पे फ्राई कीजिएगा। एक मिनट के लिए लाइट आंच पे आपने इसको फ्राई करना है ताकि अदरक, लहसुन और सब्ज़ मिर्च का जो पेस्ट है वो अच्छे से पक जाए। इसके बाद साथ ही हमने यहाँ पे दो टमाटर मैंने मीडियम साइज़ में चॉप किए हुए ऐड कर दिए हैं। आप इसको भी भूनिएगा, एक मिनट तक भूनिएगा। टमाटर मैंने पहले इसलिए ऐड किया है ताकि बाद में मैं बेसिक स्पाइसेस ऐड करूं तो हमारे स्पाइसेस जलेंगे नहीं। डायरेक्ट गरम ऑयल में जब आप स्पाइसेस डालते हैं तो वो जल जाते हैं, जिससे हंडिया का कलर चेंज हो जाता है। One teaspoon salt, one teaspoon red chilli powder add किया है, हाफ टी स्पून मैंने टर्मरिक पाउडर, हल्दी पाउडर और टू टेबल स्पून मैंने यहाँ पे अचार शान मसाला इस्तेमाल किया है। अचारी शान मसाला बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू और जायके के साथ। ये कोई स्पॉन्सर्ड, कोई इस तरह की वीडियो नहीं है, ये मेरी पर्सनल व्यूज़ है जो बहुत ही लजीज और कमाल का बनता है। अच्छे से थोड़ा सा पानी डाल के इसको भूनें ताकि जो हमारे मसाला होगा उसका ऑयल रिलीज़ होके इसकी सरफेस के ऊपर आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से तैयार हो चुका है। मैंने एक छोटा बाउल, जो नॉर्मली सालन वाला बाउल होता है, वो वाला मैंने बाउल यहाँ पे योगर्ट ऐड किया है। योगर्ट को अच्छे से इसको मिक्स करें। इसके साथ ही मैंने छः मिनट के लिए प्रेशर कुकर की सीटी लगा के मटन को सॉफ्ट कर लिया है। बहुत सॉफ्ट नहीं कीजिएगा क्योंकि हमने सेवेंटी परसेंट तक सॉफ्ट करना है और बाकी का हम इसको हांडी में या कढ़ाई में ही तैयार करेंगे। मिक्स करें, थोड़ी देर कवर करें ताकि दही के पानी में अच्छे से गोश्त जो है वो इसमें मिक्स हो जाएगा। और आप देख सकते हैं मैंने फाइव मिनट के लिए कवर किया है तो कुछ इस तरह से मसाले का टेक्सचर और साथ ही मटन का टेक्सचर आ रहा है। और इसके साथ साथ इसकी अच्छे से बुनाई कीजिएगा। मीट की अच्छे से बुनाई होगी तो जो हमारा सालन होता है या जो हमारी हांडी या कढ़ाई होती है उसकी बहुत ही ज़बरदस्त और भीनी भीनी खुशबू आती है। तो इसकी हमने अच्छे से बुनाई करनी है। बुनाई करने के बाद हम इसको थोड़ी देर के लिए कवर करेंगे। कवर करने के बाद इसका ऑयल ऑलमोस्ट रिलीज़ हो चुका है। ऑयल रिलीज़ करना बहुत ज़रूरी था क्योंकि हम इसमें ऐड करें हैं वाटर, तो इसका जो ऊपर तरी का सालन होगा वो बहुत ही ज़बरदस्त आ जाता है। अगर हमने ऑयल को अच्छे से रिलीज़ ना करवाया हो तो सालन का एक खूबसूरत टेक्सचर नहीं बनता। तो पानी को हमने 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से पकाना है। 10 मिनट बाद आप इसको ओपन करें, इसमें ग्रीन कोरिएंडर स्प्रिंकल करें, 5 मिनट के लिए और पकाएं। इसके साथ ही मैंने फ्रेश ग्रीन चिलीज़ को चारी मसाले के साथ भर के इसके अंदर रख दिया है। 5 मिनट तक इसको पकने दें और फिर इसके बाद हम इसको ओपन करेंगे और देखेंगे हमारा ज़बरदस्त और सीजलिंग और कमाल का Achari Gosht एकदम बन के तैयार है। है ना Achari Handi ऐसी कि हमारे मुंह में पानी आ रहा है। तो चलो फिर इसको डिश आउट करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे हम इसको डिश आउट कर रहे हैं। बहुत ही गर्म और ज़बरदस्त खुशबू दे रहा है, बिलीव मी। आप इसको दावत में या फिर आप इसको रात के खाने में या दोपहर में ज़रूर ऐड कीजिएगा। ये बहुत ही कमाल का मज़ेदार बनता है। रेसिपी अगर आपको Achari Gosht की पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा। इसी तरह की ज़बरदस्त और लाजवाब किस्म की रेसिपीज़ हम आपके लिए लेके आते रहेंगे। आप करें Achar Mutton Gosht को एंजॉय। हमें दीजिएगा इजाज़त। दोबारा मुलाकात होगी एक नए अंदाज में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।